Hey everyone, good morning everyone. तो आप देखो कितना प्यारा सा फ्लावर खिला हुआ है। ये pumpkinflower है। ये छोटा सा किचन गार्डन है मेरे यहाँ पे, मेरे घर पे। तो यहाँ पे कुछ pumpkinflower आज आया, कुछ बोलते दो या तीन ही था, उतना ज़्यादा नहीं है। तो मैं इसको तोड़ लिया हूँ। चार फ्लावर मिला मुझे आज, मैं बहुत ही खुश हूँ। और pumpkin का स्टेम जो है ना, वो मुझे बहुत पसंद है इसका खाना। और कुछ प्याज था घर पे, वो उसका पौधा उग रहा था, तो मैंने इसको मिट्टी में लगा दिया। इसमें भी फ्लावर आ गया, इसमें दो या तीन फ्लावर थे, इसको भी मैं तोड़ लूँगी। तो आज मैं बनाऊँगी पकोड़ा, pumpkin का फ्लावर का पकोड़ा और ऑनियन का फ्लावर है। ये छोटा-छोटा ऑनियन का फ्लावर खिला हुआ है, कितना प्यारा सा। तो मैं इसको तोड़ के ले आई, अच्छी तरीके से मैंने वॉश कर लिया। इसका अंदर में छोटा सा एक फूल रहता है pumpkin की फ्लावर के अंदर से, उसको मैंने फेंक दिया। फिर 50% मैंने मैदा ले लिया और 50% कॉर्नफ्लावर ले लिया। ब्लैक तिल मैंने मिक्स कर दिया, हल्दी और नमक ऐड कर दिया। फिर हम लोग बनाएँगे पकौड़ा। ये जो पकौड़ा है ना, मेरा फेवरेट पकौड़ा है। pumpkin का पेड़ ऐसा चीज़ है जो pumpkin का, मैं pumpkin भी खाती हूँ, उसका फूल भी खाती हूँ, उसका पत्ता भी खाती हूँ, उसके स्टेम भी खाती हूँ। मुझे इतना पसंद है और यहाँ पे मिलता ही नहीं है, बहुत ही कम मिलता है। तो इसलिए मैं अपने ही घर पे मैंने pumpkin का सीड लगा दिया और फिर इसका छोटा सा एक पौधा मेरे घर पे उग गया। इतना प्यारा सा पौधा है। कभी-कभी मैं एक दो फ्लावर होता है, मैं तोड़ के लाती हूँ इसको और फिर पकौड़ा बना लेती हूँ। तो pumpkin का पकौड़ा ऑलरेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। फिर अभी हम लोग बनाएँगे ऑनियन का फ्लावर का पकौड़ा। ये फ्लावर है, इसमें पूरा, उम, खुशबू ऑनियन के ही आ रहा है और अच्छा लगता है, मगर मुझे उतना पसंद नहीं है। ज़्यादा मुझे pumpkin का फ्लावर पसंद है। तो मैं इसको भी डीप फ्राई कर लूँगी। और इस साइड में आप देख सकते हैं ब्राउन होने तक मुझे इसको फ्राई करना है। अब ब्राउन होने से ये कुरकुरा होगा खाने में और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप देख सकते हो ये ब्राउन हो चुका है, मैं इसको निकाल लूँगी प्लेट में। फिर अभी मैं ऑनियन का फ्लावर जो है इसको डीप कर लूँगी। कभी भी आपके घर में ऑनियन ख़राब हो रहा है न, तो आप इसको मिट्टी के अंदर लगा दो। ये देखना आप वन वीक टू वीक के बाद इतने लंबे लंबे पौधे हो जाते हैं और उसमें फ्लावर भी आते हैं। तो ये है ऑनियन का फ्लावर, इसको मैं डीप करके सेम प्रोसेस में मैं पकौड़ा बना रही हूँ। इसका पकौड़ा भी टेस्टी है, मगर उतना टेस्टी नहीं है, मैं सच बोल रही हूँ, उतना टेस्टी नहीं है, मगर मेरी बेटियों को पसंद है इसलिए मैं बना लेती हूँ। मगर मुझे pumpkin की पकौड़ा बहुत पसंद है। तो ये बन चुका है, इतना इजी है, जल्दी बन जाता है और खाने में भी अच्छा है, टेस्टी है। तो आप ज़रूर ये ट्राई करना और कमेंट करके बताना आप क्या ये पकौड़ा खाते हो या पहली बार आप देख रहे हो, क्योंकि मैं देखा हैदराबाद में ऐसा कोई नहीं खाता है। तो चलिए अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, बाय बाय।